नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पूर्वी लद्दाख में भारत और चीन के बीच तनाव बरकरार है। Line of actual control LAC पर चीन अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है और सोमवार को एक बार फिर से घुसपैठ की कोशिश की थी। मंगलवार को चुमार में चीनी सेना ने घुसपैठ की कोशिश की, लेकिन कामयाब नहीं हुए। पूर्वी लद्दाख में चीनी सैनिकों ने पिछले तीन दिनों से तीसरी बार घुसपैठ की कोशिश की है। न्यूज एजेंसी एएनआई ने सूत्रों के हवाले से बताया है कि चीनी सेना के लगभग सात से आठ भारी वाहनों से चेम्पोजी कैंप से एलएसी के भारतीय इलाके की ओर आने की कोशिश की। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार 2 सितंबर को मध्य झारखंड के रांची, खूंटी, रामगढ़, बोकारो, हजारीबाग, गुमला, उत्तर पूर्वी झारखंड के देवघर, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहिबगंज, धनबाद, दुमका, पूर्वी और पश्चिमी सिंहभूम में एक से दो स्थान पर भारी बारिश का असर है। तीन सितंबर को भी कई इलाकों में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी। यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट देने पर मिलेगी पोशाक व जूते की राशि। झारखंड के सरकारी स्कूलों में पिछले साल बच्चों को दी गई पोशाक, जूता, मोजा व स्वेटर की राशि का यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट अभी तक नहीं आया है। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने शैक्षणिक सत्र 2019-20 का यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट आने के बाद ही सत्र 2020-21 के लिए राशि जारी करने का निर्णय लिया है। जिले से पिछले सत्र में कितने छात्र छात्राएं स्कूल में थे और इनमें से कितने को पोशाक, स्वेटर, जूता व मोजा निर्धारित की राशि की गई, इसकी जानकारी मांगी गई है। झारखंड में दो हज़ार चौंसठ नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो बोकारो से 203, चतरा 15, देवघर 31, धनबाद 32, दुमका 18, पूर्वी सिंहभूम 244, गढ़वा 19, गिरिडीह 155, गोड्डा 5, गुमला 25, हजारीबाग 70, जामताड़ा 22, खूंटी उनचालीस, कोडरमा 10, लातेहार 3, लोहरदगा 6, पाकुड़ 10, पलामू 31, रामगढ़ 70, साहिबगंज 13, सरायकेला अड़तालीस, पश्चिमी सिंहभूम 33 और सिमडेगा से 11 मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या तैंतालीस हज़ार आठ सौ तैंतीस है, जबकि अट्ठाईस हज़ार एक सौ उनचास लोग स्वस्थ हुए और चार सौ अट्ठाईस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या सैंतीस लाख छियासठ हज़ार एक सौ आठ है, जबकि अट्ठाईस लाख निन्यानवे हज़ार पाँच सौ इक्कीस लोग स्वस्थ हुए और छियासठ हज़ार चार सौ साठ की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस अठहत्तर हज़ार एक सौ अड़सठ मिले हैं, जबकि बासठ हज़ार एक सौ चौवालीस लोग स्वस्थ भी हुए हैं। राज्य भर में पिछले 24 घंटे में 10 मरीजों की मौत हुई है, जो रांची से चार, जमशेदपुर से तीन, धनबाद, साहिबगंज व पलामू से एक एक मरीजों की मौत हुई है। मंगलवार को नौ सौ उनहत्तर मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची चार हज़ार छत्तीस, पूर्वी सिंहभूम छब्बीस सौ पचासी, रामगढ़ आठ सौ छियासठ, हजारीबाग सात सौ सोलह, बोकारो सात सौ आठ, कोडरमा छः सौ सतासी, धनबाद पाँच सौ अड़तीस, सरायकेला चार सौ पैंसठ, साहिबगंज चार सौ बत्तीस, गिरिडीह चार सौ सात, दुमका तीन सौ चौरासी, पश्चिमी सिंहभूम तीन सौ इक्यासी, चतरा तीन सौ सतहत्तर, गुमला तीन सौ पैंसठ, लातेहार तीन सौ पैंसठ, गढ़वा तीन सौ छप्पन, पलामू दो सौ अठहत्तर, सिमडेगा दो सौ उनचास, खूंटी दो सौ बीस, जामताड़ा एक सौ बयासी, लोहरदगा एक सौ तिरसठ, पाकुड़ एक सौ चौंतीस, देवघर एक सौ अट्ठाईस, गोड्डा एक सौ छब्बीस मरीज एक्टिव हैं। स्वास्थ्य मंत्री डोनेट करेंगे प्लाज्मा। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता की कोरोना जांच की रिपोर्ट निगेटिव आई है। पिछले दिनों कोरोना संक्रमित होने के बाद उन्हें रिम्स में भर्ती कराया गया था। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता को कोरोना से स्वस्थ होने के बाद रिम्स से छुट्टी मिल गई है। उन्होंने कहा कि मैं अपने आप को सौभाग्यशाली मानता हूं कि जब दूसरे कर्मी संक्रमित होते थे तब मैं उनसे प्लाज्मा डोनेट करने का आह्वान करता था, लेकिन अब मैं भी प्लाज्मा डोनेट करने का उत्तराधिकारी बना हूं। शहरी बेरोजगारों को 2 अक्टूबर से मिलेगा काम। मुख्यमंत्री श्रमिक योजना के तहत 7 सितंबर से पंजीयन शुरू किया जाएगा। इसी दिन से श्रमिकों को जॉब कार्ड भी दिया जाएगा। आवेदक को काम नहीं उपलब्ध कराने की स्थिति में राज्य सरकार बेरोजगारी भत्ता देगी। बता दें कि नगर विकास विभाग ने योजना के क्रियान्वयन के समय सारणी जारी करते हुए सभी उपायुक्तों और नगर निकायों के पदाधिकारियों को पत्र लिखा है। इसमें कहा गया है कि श्रमिक योजना का उद्देश्य शहरी श्रमिकों को अपने शहर में सम्मान के साथ सौ दिनों का गारंटी रोजगार प्रदान करना है, जिसे 2 अक्टूबर को गांधी जयंती के मौके पर सभी शहरों निकायों में इसे पूर्णतः लागू किया जाएगा। बसें तो खुली मगर नहीं मिले यात्री। झारखंड सरकार के आदेशानुसार मंगलवार से राज्य में पाँच महीने के बाद बसों की परिचालन सेवा शुरू हो गई। धनबाद बस स्टैंड से भी कुछ बस रांची व दुमका के लिए गए, मगर इन बसों में यात्री नहीं मिले। किसी में चार तो किसी में पांच यात्री ही सवार थे। बता दें कि बसों को सैनिटाइज भी नहीं किया गया। धनबाद स्टैंड में रांची जाने वाले किसी भी बसों को सैनिटाइज नहीं किया गया। हालांकि इसके लिए डीटीओ ओम प्रकाश यादव ने बस संचालकों को कड़ी चेतावनी दी थी। पूर्व राष्ट्रपति व भारत रत्न Pranab Mukherjee के दिल में रांची बसती थी। वह कई बार रांची आ चुके थे। यहां छोटे बड़े कार्यक्रम में सम्मिलित हुए। रांची के लोगों ने उनको जब भी बुलाया वे आए। इस शहर से विशेष लगाव था। बंगाली समाज के कार्यक्रम में हिस्सा लिया। उनके व्यवहार और आत्मीय स्वभाव से समाज के लोग अभिभूत रहे। प्रणब दा पहली बार उन्नीस सौ बयासी में रांची आए थे। कोल्हान के 826 किसानों को मिलेगा सोलर पंप। किसानों के लिए शुरू की गई कुसुम योजना के तहत कोल्हान में 826 सोलर पंप सेट लगेंगे। ये सोलर पंप सेट किसानों को दिए जाएंगे। जेरेडा ने जिला और लाभुकों की संख्या इसके लिए तय कर ली है। इस योजना में केंद्र और राज्य सरकार का अंशदान होगा। बता दें कि केंद्र सरकार की ओर से राज्य भर में दस हजार सोलर पंप सेट बांटने का निर्देश दिया गया है। अंठावन यात्रियों को लेकर धनबाद से गुजरात जा रही बस जब्त। पलामू जिला मुख्यालय मेदिनीनगर के सदीक मंजिल चौक के समीप मंगलवार को एक यात्री बस को जब्त किया गया। इसमें अंठावन यात्री सवार थे। बता दें कि नियमों की अनदेखी कर शिवरथ बस अत्यधिक सवारी को सवार कर यह बस धनबाद से गुजरात जा रही थी। यात्री बस को जब्त कर संचालक पर जुर्माना लगाने की तैयारी की जा रही है।
hemant Soren राजधर्म की जगह लालू धर्म निभा रही है बीजेपी। भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल शाहदेव ने कहा है कि hemant Soren सरकार राजधर्म भूलकर लालू धर्म निभाने में जुटी हुई है। लालू प्रसाद को नियम विरुद्ध मिले बंगला से बिहार के चुनाव की तैयारी चल रही है। उन्होंने कहा कि रोज सैकड़ों लोग बिहार से अनाधिकृत रूप से आ रहे हैं और अपना बायोडाटा भी बंगले में जमा करा रहे हैं। इनमें से कई लोग लालू प्रसाद से मिल भी रहे हैं, जो जेल मैनुअल का उल्लंघन है। नगर पार्षद सफाई कर्मी हड़ताल पर। दुमका नगर पार्षद के सफाई कर्मी चार सूत्री मांग को लेकर दो दिवसीय हड़ताल पर मंगलवार से चले गए हैं। कर्मियों ने कार्यपालक पदाधिकारी को मुख्यमंत्री के नाम का ज्ञापन भी सौंपा है। हड़ताल राज्य महासंघ से मिले निर्देश के आलोक में किया गया। किसान समन्वय संघर्ष समिति ने किसानों के हक के लिए की भूख हड़ताल। किसान संघर्ष समन्वय समिति पूरे देश में एक सितंबर को किसानों के हित की रक्षा को लेकर एक दिवसीय भूख हड़ताल किया। किसान संघर्ष समन्वय समिति की बैनर तले भूख हड़ताल का आयोजन रामगढ़ के भाकपा कार्यालय में भी किया गया, जिसमें अखिल भारतीय किसान सभा के महासचिव महेंद्र पाठक, मंगल ओदार, किसान संग्राम समिति के अध्यक्ष उपस्थित थे। हालात को देखते हुए काम पर लौटे मनरेगा कर्मी सांसद। पाकुड़ जिला मनरेगा कर्मचारी संघ के हड़ताली नेताओं ने मंगलवार को सांसद विजय हांसदा को अपनी मांगों से अवगत कराया। साथ ही इस दिशा में सरकार से वार्ता करने की पहल का आग्रह किया। मौके पर संघ के जिला अध्यक्ष अजीत टुडू ने सांसद को बताया कि हम लोग विगत 12 से 13 वर्षों से कार्यरत हैं, लेकिन समान काम के बावजूद सरकारी कर्मचारियों की तरह वेतन और अन्य सुविधाओं का लाभ नहीं मिलता। सांसद श्री हंसदा ने कहा कि वे उनकी मांगों को सरकार तक पहुंचाएगी, लेकिन आप सबों से अनुरोध है कि वर्तमान कोरोना महामारी के मद्देनजर आप अपने काम पर लौट आएं। मुख्यमंत्री hemant Soren ने प्लाज्मा दान करने वाली डॉक्टर स्मृति को धन्यवाद दिया। मुख्यमंत्री ने मंगलवार को कहा कि कोरोना के इस विकट संक्रमण काल में वॉरियर्स की भूमिका डॉक्टर स्मृति जी ने निभाया है। प्लाज्मा दान महत्वपूर्ण दान है, जीवन दान है। कोरोना पर विजय पाने वाले लोगों से मेरी अपील है कि प्लाज्मा डोनेट करें, कोरोना संक्रमण से लड़ने में साथ दे। एक सितंबर से देवघर के होटलों को खोलने के लिए इजाज़त। सुप्रीम कोर्ट और राज्य सरकार के गाइडलाइन के मुताबिक एक सितंबर से देवघर के होटल को खोलने की इजाज़त मिल गई है। ऐसे में पाँच महीने के लंबे इंतजार के बाद होटल संचालकों में भी उम्मीद की नई किरण दिख रही है। बता दें कि सावन और भादों महीने में हुए घाटे को भूलकर एक नई शुरुआत करने की तैयारी में होटल संचालक हैं। देवघर में बाबा मंदिर की वजह से होटल का कारोबार काफ़ी उम्दा रहता है।
झारखंड के किसानों को दो महीने में मिलेगा सोलर पंप। झारखंड के किसानों को दो महीने में सोलर पंप मिलने लगेगा। इसके लिए झारखंड जेरेडा ने कुसुम योजना के तहत एक बार फिर से काम शुरू कर दिया है। बता दें कि विभागीय अधिकारियों के मुताबिक जिले से लाभुकों की सूची मांगी गई है। पहले चरण में हजारीबाग, गिरिडीह और गोड्डा में लाभुकों को पंप देने के लिए कार्रवाई शुरू कर दी गई है। जानकारी के लिए बता दें कि केंद्र सरकार की ओर से राज्य भर में दस हजार सोलर पंप सेट बांटने का निर्देश दिया गया था। यह योजना 2019 की है। बस के टैक्स माफी मामला मुख्यमंत्री तक पहुंचा। राज्य में लॉकडाउन के दौरान बस का टैक्स माफ करने का मामला मुख्यमंत्री hemant Soren के पास पहुंच गया है। परिवहन मंत्री चंपई सोरेन ने इससे संबंधित प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। वित्त और विधि विभाग से भी मंजूरी मिल गई है। मुख्यमंत्री से मंजूरी के बाद प्रस्ताव को अगली कैबिनेट की बैठक में रखा जाएगा। आर्थिक बदहाली का कारण नोटबंदी, जीएसटी और लॉकडाउन है, डॉक्टर उरांव। झारखंड कांग्रेस के अध्यक्ष सह वित्त व खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि देश की आर्थिक बदहाली के लिए नोटबंदी, गलत जीएसटी और बिना सोचे समझे देशव्यापी लॉकडाउन लागू करना जिम्मेदार है। भारत की अर्थव्यवस्था में गिरावट का दौर नोटबंदी से ही शुरू हो चुका था और बाद में गलत जीएसटी लागू करने से स्थिति और खराब हुई। अब बिना सोचे समझे लॉकडाउन लागू कर देने से अर्थव्यवस्था स्वतंत्र भारत के सबसे खराब दौर में पहुंच गया है। मेन हट के बाद खनन विभाग में घोटाले की राग खोलेंगे सरयू राय। विधायक सरयू राय ने मेन हट घोटाले के बाद राज्य में खनन घोटाला का मामला खोलने की बात कही है। उन्होंने कहा कि जल्द ही खनन घोटाला को लेकर भी वे किताब लिखने का काम करेंगे। मंगलवार को हजारीबाग परिसदन में विशेष बातचीत करते हुए राय ने कहा कि वे पहले भी कह चुके हैं कि खनन विभाग में कई अवैध कार्य होते रहे हैं। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। Thank you.